मुख्यमंत्री को झूठ बोलना शोभा नहीं देता। कोटा एयरपोर्ट पर गहलोत के बयान पर भाजपा का पलटवार। कोटा एयरपोर्ट पर गरमाई सियासत। अब सिंधिया बोले, झूठ बोल रहे हैं CM गहलोत। कोटा एयरपोर्ट के मामले में केंद्रीय नागरिक उड्डयन मंत्री ज्योतिरादित्य सिंधिया ने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर एक पोस्ट करते हुए CM गहलोत के बयान को भ्रामक बताया है। सिंधिया ने लिखा कि राजस्थान के मुख्यमंत्री गहलोत ने मामले के तथ्यों को ध्यान में रखे बिना भ्रामक बयान दिया है। सिंधिया ने अपनी पोस्ट में बिंदुवार उल्लेख करते हुए राज्य सरकार द्वारा नए एयरपोर्ट के लिए की जाने वाली जमीन के आवंटन से लेकर अन्य प्रक्रियाओं में ढुलमुल रवैया अपनाने की बात कही है। उन्होंने कहा कि मुख्यमंत्री अशोक गहलोत को राजस्थान में हवाई अड्डे और नागरिक उड्डयन विकास में सबसे कम दिलचस्पी है। केंद्र हाथ खड़े कर दे, उनसे नहीं बन पा रहा है तो हम बना देंगे। गहलोत। 13 सितंबर को CM अशोक गहलोत ने यूडीएच मंत्री शांति धारीवाल, विधायक भरत सिंह और जिला प्रशासन के अधिकारियों के साथ कोटा के शंभूपुरा में प्रस्तावित नए एयरपोर्ट की जमीन का निरीक्षण किया था। एयरपोर्ट का नक्शा देखने के बाद मीडिया से बात करते हुए उन्होंने कहा था कि केंद्र जबरन उसमें अड़चन पैदा कर रहा है, नई नई शर्त लगाकर एयरपोर्ट के निर्माण में देरी की जा रही है। उन्होंने लोकसभा स्पीकर ओम बिरला पर भी निशाना साधा था और कहा था कि यदि केंद्र सरकार से नहीं हो पा रहा है तो वह हाथ खड़े कर दें, हम एयरपोर्ट बना देंगे।